नमस्कार इस वीडियो में हम डिस्कुस करते हैं निफ्टी और पैंक निफ्टी फ्यूचर्स के इंपोर्टेंट लेविल्स यह वीडियो हर वीकेंड अप्लोड होता है मेरा नाम है मंदार जांसांडेकर और आपका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में अब मेरे पी देखा तो आपको यह सेम स्टडी वहां पर प्लॉट्ट किया हुआ दिखेगा और यह स्टडी ऐसे रखने के पीछे का रीजन है कि आपको दिखेगा कि प्राइस किस तरीके से लेविल्स को रिस्पेक्ट कर रहा है तो उससे आपका अनलेसिस और बहतर होता है और आप एक अच्छा डिसीजन ले पाते हो तो अगर आप यहां पर देखो तो लास्ट वीक यह जो लेविल्स था 30,800 के करीब तो वह एक रेजिस्टेंस बना हुआ था बैंक निफ्टी के लिए तो यहां पी आप देख सकते हो कि यहां से नीचे आया बैंक निफ्टी यहां इतनी रह देखो तो आपको दिखेगा कि बैंक निफ्टी ने 30,800 के लेविल को ब्रेक करके ऊपर का क्लोज दिया हुआ है अब यह जो है यह चोटा है सिर्फ तिन दीन बाकी है इस वीक के लिए लेकिन यह लेविल आपने वाच करना है अब यह 30,800 का जो लेविल है यह वाला यह 21,800 यहां पर दिखेगा आपको यह वाला टॉप और यह वाला टॉप यह 31,800 का अब रेजिस्टन्स बनता है बैंक निफ्टी के लिए और सपोर्ट बनता है 30,800 तीन देल बाकी है तो शायद यह जो रेंज है इस रेंज के बीच में बैंक निफ्टी ट्रेड करेगा हमने द इंट्रेस था तो इंडेसिंग बैंक, HDFC बैंक, ICHA बैंक, Axis बैंक, SBI यह सारी बैंक स्टॉक्स में इंट्रेस्ट देखनी को मिला था तो शायद यह 30,800 का सपोर्ट इंटैक्ट रहेगा लेकिन जब तक और कुछ पॉजिटिव नहीं आ जाता है तब तक इसके बीचे ही ब और 30,800 का सपोर्ट अगर इसमें से कोई भी लेवल ब्रेक होता है तो हम रिव्यू जरूर करेंगे तो यह नहां व्यू पैंक निफ्टी फ्यूचर पे अगले तिन दिन के लिए अब यहां पे मैंने निफ्टी का नियर मंद का फ्यूचर का चार्ट खुला हुआ है पैंक जो मन्स ओफ जुलाइ और सब्टेंबर और नवेंबर इंटैक्ट था और यहां पे आपको दिखेगा कि यहां पे ब्रेक आउट कर दिया है अब यह लेवल ब्रेक होने के बाद यह लेवल बन जाता है सपोर्ट तो 11600 690 यह निफ्टी के लिए अब सपोर्ट बनता है और सब्सक्राइब के लिए और आपको दिखेगा कि निफ्टी उसी लेवल के आसपास जाके वहां पे थोड़ा सा रूप चुका है तो यहां पर अगर लेटेस्ट वाली अगर पाच्छे अगर आप कैंडल देखो तो आपको दिखेगा कि मोर अफ इंडेसिजिन कैंडल से वह क्योंकि आप यहां पर कंफूजन बढ़ता है कि निफ्टी प्रेक कर पाएगा या नहीं कर पाएगा क्योंकि अच्छी रैली आ चुकी है तो शायद करेक्शन भी आ सकता है तो इसलिए यह लेवल इंपॉर्टेंट है यह वाच करना है 12,000 12,100 के करीब यह भूलना नहीं है निफ्टी रेजिस्टन्स के नीचे ट्रेड कर रहा है फिलाओग नीचे में सपोर्ट 11,600 690 का बनता है तो यह अगर रेजिस्टिंस नहीं ब्रेक कर पाता है तो यह फिर से करेट करेगा यह सपोर्ट टेस्ट करने के लिए नीचे आ सकता है यह ध्यान में रखिए अगर आ ताइम हाई के उपर होना चीए तो यह जो रिजिस्टंस है यहाँ पर 11,000 12,100 के करीब उसके उपर आपका स्टॉप लॉस होना चीए रिस्क मानेजमेंट यह बहुत इंपोर्टेंट है यह हमेशा ध्यान में रखिए तो यह अगले तिन दिन के यह लेवल्स वाच कीजिए 12,000 12,100 यह रिजिस्टंस बनता है और नीचे में 11,600 और 690 यह सपोर्ट बनता है निफ्टी फ्यूचर के लि सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकोन प्रेस कीजिए ताहिक जब कब एक वीडियो अपलोड हो आपको इमीजिए उसका नोटिफिकेशन बिल जाए यह अगर वीडियो आपको पसंद आते हैं तो लाइक करना नहीं भूलिए और शेर भी कीजिए आपके दोस्तों के साथ क् सब्सक्राइब करने कहा है नौलेज इंक्रीज इस पाइशेरिंग आपने मुझे इस वीडियो में जॉइन किया इसलिए आपका धन्यवाद आपका मंदर जाम संदे कर